दोस्तों, मेरे पास तीन सवाल है। क्या आप चाहते हो कि आपके पार्टनर बस आपको ही प्यार करे? दूसरा क्वेश्चन है, क्या आप ये चाहते हो कि आपके पार्टनर हमेशा मरते दम तक बस आपको ही प्यार करे और आपके ऊपर ही उसका पूरा का पूरा इंटरेस्ट बना रहे? और तीसरा क्वेश्चन है, क्या आप चाहते हो कि आपके पार्टनर कभी आपको छोड़ के नहीं जाए? अगर तीनों क्वेश्चन का आंसर हाँ है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है, इसको एंड तक ज़रूर देखना। ये तीनों क्वेश्चन का आंसर आज आपको मिल जाएगा और आप एक बहुत ही अच्छी ट्रिक्स पा लोगे जिससे आप अपने लव पार्टनर को हमेशा हमेशा के लिए अपने पास रख सकते हो और वो आपको कभी भी नहीं छोड़ के जाएगी और मरते दम तक बस आपसे ही प्यार करेगी। तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले आप ये जान लो कि इंसान किसी को छोड़ के क्यों जाते हैं। देखिए, पहले आप एक एग्जाम्पल से समझिए। मान लीजिए आप एक अच्छा सा न्यू वाला मोबाइल खरीदे हो, अब आपका सारा का सारा इंटरेस्ट उस मोबाइल पर ही है। अब जब तक आप उसको पूरा का पूरा नहीं जान लोगे, उसके सारे फीचर्स को आप पूरा का पूरा जब तक नहीं जान लोगे, तब तक आपका इंटरेस्ट उस फ़ोन में बना रहेगा। अब धीरे धीरे जैसे जैसे आप जानते चलोगे, आपका इंटरेस्ट उस फ़ोन से कम होता जाएगा। अब होते होते एक कुछ साल बाद ऐसा समय आएगा जब आप पूरा का पूरा जान लोगे उस मोबाइल के सारे फीचर्स, सारे उसमें जो भी है सब कुछ आप जान लोगे, तब वो मोबाइल आपके लिए उतना ख़ास नहीं रहेगा, आपका इंटरेस्ट उससे कम हो जाएगा। फिर आप क्या करोगे, फिर आपको एक नई मोबाइल की तलाश होगी जिसमें आपको सब कुछ अनजान है, नए फीचर्स है, अपग्रेडेड फीचर्स है, ये सब है। तो आपको कब इंटरेस्ट ख़त्म होता है? जब आप सब कुछ जान लेते हो। ऐसे ही दोस्तों, जब इंसान प्यार में पड़ते हैं, न्यू न्यू होते हैं, तब एक दूसरे के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, तब उन दोनों में इंटरेस्ट सबसे ज़्यादा होता है। ऐसे ही जब लव रिलेशन दो चार साल चले जाते हैं, फिर दोनों में इंटरेस्ट थोड़ा कम हो जाता है। फिर जब शादी के बाद और जान जाते हैं एक दूसरे को, इंटरेस्ट और ख़त्म हो जाता है। ऐसे जब 20 साल शादी के गुजार लेते हैं या फिर 10-15 साल, तो पूरा का पूरा वो लोग एक दूसरे को जान जाते हैं। इससे क्या होता है कि पूरा का पूरा इंटरेस्ट ख़त्म हो जाते हैं। तो अगर आप चाहते हो कि आपके पार्टनर हमेशा बस आप पे ही फोकस बनाए रखे, आपको कभी छोड़े नहीं, आप पे इंटरेस्ट बनाए रखे, तो आपको हमेशा उसकी नज़र में अननोन पर्सन बनी रहनी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, अननोन पर्सन का मतलब है आप वो खुली किताब नहीं हो जिसके बारे में वो सब कुछ जानते हैं। आपको मिस्टीरियस पर्सन बनना होगा जिसको वो समझ ना पाए। ठीक है, आप ध्यान से समझिए, साइकोलॉजिकल फैक्ट्स है। अगर आपको पूरा का पूरा वो समझ जाएगी तो आप पे पूरा का पूरा इंटरेस्ट भी उसका ख़त्म हो जाएगी। नॉर्मली दोस्तों देखिए, हस्बैंड वाइफ में और जैसे लव रिलेशन में दोनों को दोनों जब पहचान जाते हैं तब उन दोनों को अच्छे से पता होता है कि मैं क्या बोलूँगी, वो क्या रिएक्शन देगी। मैं अगर ये बोलूँगी तो वो ऐसे रिएक्शन देंगे, या फिर मैं ये बोलूँगा तो वो गुस्सा हो जाएगी। तो ये सारा का सारा पता होता है। तो आपको ऐसे पर्सन बनना है जिसके बारे में वो आइडिया भी नहीं लगा सकता है। जी हाँ दोस्तों, जैसे आपका बिहेवियर चेंज करते रहना होगा। जैसे आपका नॉर्मल बिहेवियर है, कुछ दिन बाद आपको उसको चेंज करना पड़ेगा। मतलब क्या, आप उसके जो जो बातों में अभी मान लीजिए नाराज़ होते हो, कुछ साल बाद आपको करना यह है उन बातों पे आपको नाराज़ नहीं होना है। मैं जस्ट एक एग्जांपल दे रही हूँ, अपने हिसाब से वो आप समझ लीजिएगा कि आपकी जो आदत है, जो वो पहचान गई है कि ये इंसान ऐसा ही है, वो आपको चेंज करना होगा कि उसको लगे अरे ये क्या है यार, मैं तो इसको समझ ही नहीं पाती हूँ, कभी-कभी ये कैसा कैसा बिहेवियर करने लगता है, ये तो रंग बदलता है। अब रंग बदलने का मतलब ये हरा नीला पीला ऐसा रंग बदलना नहीं, रंग बदलने का मतलब है बिहेवियर को बदलना। ऐसे बदलना जैसे सामने वाले के नज़र में आप अननोन पर्सन बने रहो, आप मिस्टीरियस पर्सन बने रहो कि आपके ऊपर हमेशा उसका एक इंटरेस्ट बना रहे, आपको पूरा का पूरा जानने का एक आग्रह बना रहे। अगर आप ये करने में सक्षम हो जाओगे तो आप लिख लो, मैं लिख के दे सकती हूँ, कभी भी आपको वो छोड़ के नहीं जाएगी। तो आपको हमेशा ये बनने में फोकस करनी होगी कि जिसको वो नहीं पहचानती है, अपनी आदतों में चेंज लाओ, अपनी बिहेवियर में चेंज लाओ, अपनी ड्रेस में चेंज लाओ, अपने बात करने के स्टाइल में चेंज लाओ, अपने जो स्टाइल है, अपने जो बातें हैं, अपने जो सारे थिंकिंग है, सब कुछ है, सब कुछ में चेंज लाते रहो, लाते रहो। अब ऐसे करके आप हमेशा उसके लिए एक नई पर्सन बने रहोगे, एक मिस्टीरियस पर्सन बने रहोगे जिसको वो कभी भी नहीं छोड़ के जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करना, अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर दोगे, मुझे ये विश्वास है। और दोस्तों ऐसे वीडियोस, लव टिप्स और relationship tips मैं लाती रहती हूँ इस चैनल में, तो अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।